हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आपका हरियाणवी दोस्त अमित धमतानी। दोस्तों, जैसे मैं पिछली वीडियोस में बताता आ रहा हूँ, इन दिनों मैंने ये फौजी भाइयों के लिए एक सीरीज चलाई हुई है, चार या पाँच वीडियो जिसमें मैं बनाऊंगा पार्ट वन टू थ्री फोर फाइव। इसमें मैं छोटे छोटे डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करूंगा। अगर एक भी फौजी भाई को कुछ अगर फ़ायदा हो जाता है तो मैं अपने आप को बड़ा सौभाग्यशाली समझूंगा। तो लास्ट वीडियो तो मैं दोस्तों नहीं बोलूँगा, अगर मेरे दिमाग में कुछ और आएगा या कोई और फौजी भाई डाउट पूछेगा तो मैं उसको क्लियर करने के लिए नेक्स्ट वीडियो बनाता रहूँगा। इस वीडियो में दोस्तों मैं सिर्फ Term Plan के बारे में बात करूँगा कि फौजी भाई को क्यों लेना चाहिए और कब लेना चाहिए। टॉपिक पे आते हैं दोस्तों, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करनी है। मेरा मेन मकसद ये रहता है लंबी नहीं करनी है, लेकिन बोलते बोलते मैं ज़्यादा क्लैरिफाई करने के चक्कर में, ज़्यादा समझाने के चक्कर में दोस्तों वीडियोज़ लंबी हो जा रही हैं। तो आप इरिटेट नहीं होना, शांति से देखना, रात को उठ के देखना, ये आपके जेब और पैसे और ज़िंदगी का सवाल है दोस्तों। तो जैसे कि दोस्तों कोई भी फौजी आदमी की सीरीज है तो मैं एज ए फौजी आदमी के लिए ही यहाँ पे मेनली डिस्कस करूँगा। जैसे दोस्तों कोई भी फौजी आदमी बीस साल की उम्र में भर्ती हो जाता है, बीस इक्कीस साल की उम्र में, उसको भर्ती होने के बाद पेमेंट मिलती है, उसके बाद लास्ट Retirement के बाद के पेंशन भी मिलती हैं, इन सर्विस में उसको इंश्योरेंस भी मिलता है, चालीस पचास लाख रुपए का इंश्योरेंस भी मिल जाता है। लेकिन जब कोई आदमी वीआरएस लेने की सोचता है, वॉलेंट्री Retirement जो इनिशियल इंगेजमेंट की बाद होता है, जैसे सर्विसेज का अलग अलग है, बीस पंद्रह साल या बीस साल, नेवी का शायद पंद्रह साल है और आर्मी एयरफोर्स का शायद बीस साल है। तो बीस साल के बाद अगर वीआरएस लेने की सोचता है तो उसको जब वीआरएस हो जाता है दोस्तों तो वहाँ पे जो जो आ, सरकार आपको इंश्योरेंस का जो फ़ायदा दे रही है वो इन सर्विस में रहते हुए दे रही है। जब आप Retirement चले जाओगे तो आपको इंश्योरेंस का फ़ायदा मिलने वाला है नहीं। हाँ, ये प्लस पॉइंट है कि आपको मेडिकल बेनिफिट्स काफ़ी अच्छे मिलते हैं Retirement के बाद। तो क्यों ना मेडिकल बेनिफिट्स जो हम ई सी एच एस या केंद्रीय सरकारियों को जैसे सी जी एच एस की जो मेडिकल फैसिलिटी मिलती है उनको वहाँ से हम यूज़ करते रहें, उठाते रहें। भगवान करे उनको मेडिकल की सुविधा किसी को लेने की ज़रूरत ना पड़े दोस्तों, लेकिन एज के साथ इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती रहती है। मेन मेरा मकसद है दोस्तों यहाँ पे Term Insurance की इंपॉर्टेंस को बताना। तो दोस्तों जैसे सर्विस में रहते हुए तो आपको डिफेंस सर्विसेज की अलग-अलग जो स्कीम्स और सर्विसेज होती हैं वो आपको इंश्योरेंस की फैसिलिटी देती रहती हैं। जब आप बाहर जाते हो, मान लो आप बीस में आए, बीस साल में आए, बीस साल के बाद चालीस साल के आप उम्र में जा रहे हो बाहर, जब आप बाहर जाते हो तो आपके पास आपकी फैमिली के बैकअप के लिए कुछ नहीं बचता है दोस्तों। तो वो बैकअप देने के लिए मैं बोलूँगा कि आपको हेल्थ इंश्योरेंस की ज़रूरत है नहीं और अलग-अलग इंश्योरेंस की कोई फालतू के पचड़े की इंश्योरेंस की, जस्ट एक सिंपल Term Plan ले लीजिए दोस्तों, पचास लाख का या एक करोड़ का। तो सर्विस में उसको मैं इसलिए बताऊंगा कि सर्विस में जाने के बाद अगर आप इकतालीस सोचोगे कि नहीं अभी तो मेरा है और सर्विस में जाने के बाद मैं लूँगा, तो उसके नुकसान क्या है दोस्तों। मान लो आप चालीस साल के बाद लेते हो तो इकतालीस बयालीस साल के आप हो जाओगे, तो उसमें क्या है दोस्तों, Term Plan का क्या है कि जितना जल्दी आप पहले लेते हो उस उतना ही आपका प्रीमियम कम रहता है। आप बयालीस साल के लोगे तो आपको थोड़ा सा प्रीमियम ज़्यादा देना पड़ेगा, आपकी फिटनेस के इश्यूज़ हो जाएंगे, ज़्यादा लेट लोगे, ज़्यादा ज़्यादा उम्र में लोगे तो आप कुछ बीमारी हो सकती है या कुछ ऐसा इश्यू हो कि आपका Term Plan हो ही ना पाए, कुछ ऐसी इंटरनल कोई और बीमारी हो कि या फिर अगर टर्म प्लान वो कर रहे हैं, आपका जो इंश्योरेंस कर रहे हैं वो प्रीमियम ज़्यादा आपसे वसूल लेंगे। तो इसलिए जितना जल्दी उसके, मान लो अगर आप सोच रहे हैं कि आपको वीआरएस लेना है एंड आपकी सर्विस मान लो सत्रह अठारह साल हो गई है, तो सत्रह अठारह साल हो गई है और आपको पता है कि जाना है, आपको आउट ऑफ सर्विस जाना है, मतलब वीआरएस लेना और सेकंड करियर ऑप्शन के बारे में आप सोच रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, सैंतीसवें साल जब आपके पैंतीस, छत्तीस या सैंतीस साल के जब आप हो जाते हैं तो एक एडिशनल टर्म प्लान दोस्तों वहाँ से आपको ले, ले लेना चाहिए, जो आपके up to eighty five year seventy five year तक आपको कवर करेगा। और जो मिनिमम आपका मान लो फिफ्टीन हंड्रेड या टू थाउजेंड पर मंथ के प्रीमियम पे आपको मिल जाएगा। या फिर आप सोच सकते हो कि दस साल, सिर्फ दस साल में अगर आपको वो अलग-अलग स्कीम्स, जैसे आप दोस्तों टर्म प्लान में जाओगे ना, आपको सिर्फ दस साल में ही पे करना है, मंथली पे करना है या एनुअली पे करना है कि हर साल मैं सिर्फ हर साल पे कर दूं कुछ अमाउंट बीस पच्चीस तीस हज़ार पे और सिर्फ दस साल तक करूं, जब मैं चालीस पैंतालीस का हो जाऊं उसके बाद मुझे टेंशन नहीं लेनी, जब भी कुछ मिसहैपनिंग होती है तो फैमिली को एक बैकअप मिल जाएगा। दूसरा फ़ायदा दोस्तों सर्विस में रहने के लेने का ये फ़ायदा है कि जब आप आउट ऑफ सर्विस हो जाते हो तो आप पेंशन, आप पेंशन के डॉक्यूमेंट पे लोगे, जो आपका पेंशन स्लिप होगा उस पर, तो आपकी तीस हज़ार पेंशन होगी, तो उसकी जो आपकी वैल्यूज जो लगेगी, आपको इंश्योरेंस मान लो एक करोड़ का लेना है तो शायद आपको एक करोड़ का ना मिल पाए, आपको पचास लाख का ही मिलेगा। अगर आप इन सर्विस में रहते हुए लेते हैं तो आपकी जो पे स्लिप के ऊपर मिलेगा, तो पे स्लिप आप पेमेंट ज़्यादा ड्रॉ कर रहे होते हैं तो आपकी वैल्यूज जो होगी आपकी मंथली इनकम या सैलरी के ऊपर डिपेंड करती है दोस्तों। तो आपकी ज़्यादा सैलरी होगी तो आपका ज़्यादा वैल्यूज़ के हिसाब से एक करोड़ डेढ़ करोड़ का भी आपका इंश्योरेंस टर्म प्लान मिल सकता है दोस्तों। बस मैं यही बोलूँगा कि सर्विस में जाने से जब आपको लगता है कि you are going for out of service and आपको लगता है कि विश्वास है कि आपको वीआरएस लेना है और सेकंड जॉब अपॉर्चुनिटी या बिजनेस के बारे में सोचना है या कुछ आपके मन में और चीज़ें हैं, तो आप एक टर्म प्लान को भी कंसीडर कर सकते हैं। और एक टाइम रहते हुए Retirement से एक साल पहले, डेढ़ साल पहले या छः महीने पहले तो एटलीस्ट आपको चूज़ कर लेना चाहिए, जो आपको ज़िंदगी में आगे अपनी आपकी जो फैमिली की फाइनेंशियल बैकअप में काम आएगा। तो यही थी दोस्तों ये तीन चार वीडियो वीडियो जो हो गई हैं इस सीरीज़ में। और बाकी आगे कुछ मेरे दिमाग में आता है या किसी और आ, किसी भाई का कोई डाउट होता है तो मैं नई वीडियो बना के आपके सामने वो डाउट क्लियर करने की कोशिश करूँगा। तब तक के लिए नमस्कार, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।